हेलो, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में इस विडियो में बात करने वाला हूं लैब असिस्टेंट के अंतर्गत जो फिजिक्स में आपके सिलेबस में thermodynamics दे रखा है उस टॉपिक के ऊपर, यानी उष्मागतिकी के बारे में। यह उष्मागतिकी का तीसरा वीडियो है जिसके अंतर्गत आज हम बात करने वाले हैं कार्य, यानी कि कार्य क्या होता है, कार्य का फॉर्मूला क्या है और इसके लिए जो ग्राफ से संबंधित एक कॉन्सेप्ट है, यानी कि एरिया अंडर द जो पीवी ग्राफ होता है उसको क्या कहा जाता है, उसका कार्य कहा जाता है, वो कैसे निकालते हैं, ये चीज़ हम समझेंगे। साथ ही साथ हम ये समझेंगे कि internal energy यानी आंतरिक ऊर्जा क्या होती है। उसके बाद में उष्मागतिकी का प्रथम नियम यानी फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हम समझेंगे और फिर आगे की बातें हम करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो कार्य के बारे में कल मैंने आपको एक डेफिनेशन लिखवा दी थी कि जब किसी निकाय की अवस्था में परिवर्तन होता है, यानी जब भी आप किसी भी सिस्टम की स्टेट में चेंजेस लाते हैं तो वहाँ आपके जो है सिस्टम की एनर्जी में भी चेंज आता है, और जो ये है सिस्टम की एनर्जी में चेंज है इसी को कहा जाता है work यानी कि कार्य। यानी जब भी आप निकाय की अवस्था को परिवर्तित करोगे एक स्थान से दूसरे स्थान पर या एक प्रकार से दूसरे प्रकार में, तो उसमें ऊर्जा में परिवर्तन होगा ही होगा, और जो ऊर्जा में परिवर्तन है उसी को कहा जाता है कार्य। ठीक है, अब हम यहाँ देखेंगे कि सराउंडिंग के ऊपर जब कार्य किया जाता है तो आंतरिक ऊर्जा में कमी आती है या वृद्धि होती है, या फिर जब सराउंडिंग के द्वारा काम किया जाता है तब क्या होता है। यहाँ दो बात होती है, एक बार आप काम करेंगे, एक बार आपके ऊपर काम होगा, तो आप यहाँ दो केस लिखेंगे। पहला, आप लोगों को पता है जब भी सराउंडिंग्स के ऊपर यानी पारिपार्श्विक, इंग्लिश हिंदी में आप लिखेंगे पारिपार्श्विक, पारिपार्श्विक, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ठीक है, आप लिखेंगे पारिपार्श्विक, पारिपार्श्विक पर कार्य किया जाता है, यानी कि सराउंडिंग्स के ऊपर अगर आप कार्य करते हैं, कार्य किया जाता है, तो निकाय की आंतरिक ऊर्जा में कमी होती है। ठीक है, तो जब भी सराउंडिंग्स के ऊपर अगर आप काम किया जा रहा है, यानी कि सिस्टम के द्वारा काम कर रहा है सराउंडिंग के ऊपर, तो क्या होगा, उसकी आंतरिक ऊर्जा में कमी होगी और सराउंडिंग्स की ऊर्जा में वृद्धि होगी। तो आप लिखेंगे कमी होती है तथा पारिपार्श्विक, पारिपार्श्विक की ऊर्जा में वृद्धि। ठीक है, चलिए दूसरा पॉइंट आप लिखेंगे <clears throat> कि पारिपार्श्विक द्वारा यानी सराउंडिंग्स के द्वारा अगर कार्य किया जाए तो, यानी पारिपार्श्विक द्वारा कार्य किया जाता है तो, कार्य किया जाता है तो निकाय की, निकाय की ऊर्जा में वृद्धि। अब निकाय की ऊर्जा यानी वही आंतरिक ऊर्जा, ठीक है, तो ऊर्जा में वृद्धि होती है, होती है तथा पारिपार्श्विक की ऊर्जा में कमी, यानी सराउंडिंग्स की एनर्जी कम हो जाती है। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है, ये डायरेक्ट थ्योरी ऐसी की ऐसी जो है लाइन पूछी जाती है कि ऊर्जा में कमी। समझ में आ गई बात? ठीक है, चलिए, तो ये जो है आप लोगों के दोस्तों क्या हो गया, कार्य की पूरी परिभाषा और जो ये दो कॉन्सेप्ट है कि अगर आप जो है सराउंडिंग के ऊपर काम किया जा रहा है, यानी सराउंडिंग, सराउंडिंग्स के ऊपर काम किया तो आंतरिक ऊर्जा यानी internal energy में कमी आएगी और पारिपार्श्विक की ऊर्जा में वृद्धि होगी। लेकिन अगर सराउंडिंग्स के द्वारा काम किया जाता है तो internal energy में इंक्रीजमेंट आता है और पारिस्परिक की ऊर्जा में कमी आती है। ठीक है, चलिए अब मैं आपको जो है बल इस कार्य से संबंधित कुछ फॉर्मूले लिखवा देता हूं। सबसे पहले आप लोगों को पता है कि आपके पास में बल बराबर क्या होता है, तो बल बराबर जो है आपके क्या होगा, दाब इंटू अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल, ठीक है, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल यानी कि F is equal to P into A, ठीक। अब देखिए हमारे पास में ये फॉर्मूला होता है, ये तो हमें पता है कि बल बराबर होता है दाब इंटू उसका एरिया यानी क्षेत्रफल। लेकिन जो कार्य होता है वो क्या होता है, तो आप ये लिखेंगे कि कार्य, और कार्य को हम यहाँ रिप्रेजेंट कर रहे हैं छोटे कार्य को डी डब्ल्यू से, तो डी डब्ल्यू बराबर हो जाएगा आप लोगों के क्या दोस्तों, प्रतिरोधी यानी पी डी पी, यानी कि जो आपका प्रेशर में चेंज होगा, भाई प्रेशर में चेंज होगा तभी तो हम कार्य करेंगे। ये तो हमने बताया ना कि अवस्था में परिवर्तन यानी P minus D P into area यानी कि ए इंटू कितनी दूरी हमने जो है उसको चलाया। ये देखिए यहाँ मैं समझाता हूँ ये क्या है, कहने का मतलब यहाँ मैं एक डायग्राम बना देता हूँ तो उससे आपको समझ आएगा कि ये हमारे पास में मान लो एक सिस्टम है, ठीक है। इस सिस्टम के अंदर ये एक लेयर तो मैं यहाँ बना रहा हूँ, ठीक है, ये रही, ये एक लेयर हो जाएगी, साथ ही साथ एक यहाँ लेयर हो जाएगी, ये लेयर, ठीक है। अब ये जो है पिस्टन है एक तरह से, मतलब ये दब सकता है। अब ये इसकी पोजीशन में चेंजेस है, ठीक है। ये कितना है, ये जो डिस्टेंस है ये है डी एक्स, ठीक। इसमें अंदर भरी हुई है गैस जो ऊपर की ओर लगा रही है प्रेशर। समझ में आ गई बात। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये कार्य क्या होता है। कार्य होता है, आपके पास मान लीजिए ये जो एक पिस्टन है ये लगा हुआ था, ठीक, और इस बीकर के अंदर गैस भरी हुई थी। ये गैस क्या करेगी, प्रेशर मारेगी, प्रेशर मारेगी तो ये पिस्टन ऊपर की ओर खिसका, और कितना खिसका, डी एक्स खिसका। इस पिस्टन का एरिया होगा जो कि ए मान लिया। अब प्रेशर पहले पी था, जब ये ऊपर आया तो यहाँ कम प्रेशर लग रहा होगा, तो वो जो प्रेशर में चेंज है वो है डी पी। तो हमने लिखा D W is equal to P minus D P into A into D X. और अब आप लोग जानते हैं कि अगर आप क्षेत्रफल का गुणा किसी भी दूरी से करें, यानी क्षेत्रफल ये इसका एरिया इंटू ये जो लेंथ है इसका मल्टीप्लाई करने पर इस पूरे का क्या निकलेगा, आयतन। तो हम लिख सकते हैं P minus D P into ये क्या हो जाएगा, डी वी, यानी कि चेंज इन वॉल्यूम। वॉल्यूम ही तो होगा भाई, एरिया क्षेत्रफल इंटू आप दूरी करोगे तो वॉल्यूम आएगा, और ये किसके इक्वल है, डी डब्ल्यू के, ठीक है। अब ये जो हमारा है दोस्तों, हम ये मान लेते हैं कि इन दोनों का आप अलग अलग मल्टीप्लाई करेंगे, तो P D V minus D P D V, ठीक, और ये डी डब्ल्यू के इक्वल चलेगा। यहाँ हमने जो ये डी डब्ल्यू है, यानी ये जो आयतन में परिवर्तन, ये बहुत ही छोटा होगा ना, क्योंकि ये डी एक्स को इतना बड़ा नहीं खिसका रहे, बहुत माइनर खिसका है। अब ये जितना ज़्यादा छोटा होगा, ये मल्टीप्लिकेशन जो पूरा डी डब्ल्यू है ये बहुत छोटा होगा, तो इसका मतलब इसको हम क्या कर सकते हैं, नगण्य मानेंगे। क्या मानेंगे, नगण्य मानने पर, ठीक है। इसको नगण्य मानोगे यानी ये क्या हो जाएगा, लगभग जीरो, ये हो गया जीरो, तो यह यहाँ से हट जाएगा और हमारे पास में आ जाएगा D W is equal to P D V. क्या हो जाएगा, D W is equal to P D V. समझ में आ गई बात। अब हम यहाँ क्या कर रहे हैं, इसका करेंगे इंटीग्रेशन। क्या करेंगे, समाकलन। ये मैं आपको केवल और केवल एक फॉर्मूला डेराइव करने के लिए बता रहा हूं कि कैसे वो फॉर्मूला आएगा, आपको फॉर्मूला ही याद रखना है, ठीक है। समाकलन करने पर इंटीग्रेशन करेंगे और वो भी लिमिट कौन सी होगी, वी वन यानी वॉल्यूम पहले जो था उससे अब हम जा रहे हैं वी टू वॉल्यूम के ऊपर, ठीक है। तो ये हो जाएगा इंटीग्रेशन से W, और यहाँ इंटीग्रेशन से क्या होगा, प्रेशर तो कांस्टेंट है, बाहर आएगा ये वी वन, ये वी टू, ये डी वी, और ये इक्वल किसके हो जाएगा, तो ये हो जाएगा P into V two minus V one, ठीक है। तो W बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, P V, या फिर हम ये कह सकते हैं P डी वी। समझ में आई बात। यानी कि अल्टीमेटली हम ये कह सकते हैं कि यहाँ जो है ये चेंज इन वॉल्यूम होता है, तो हम इसको डेल्टा वी भी लिख सकते हैं, यानी कि W बराबर हो जाएगा P डॉट डेल्टा V। समझ में आ गई बात, समझ में आ गई। यानी हम ये कह सकते हैं W बराबर क्या होता है, P गुणा V। बस प्रेशर यानी दाब का मल्टीप्लाई, दाब गुणा आयतन करेंगे तो हमें कार्य मिलेगा। ये है फॉर्मूला और ये ही आपको याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ P जीरो हो जाएगा, यानी कि आपने जो है दाब शून्य हो गया तो कार्य भी क्या होगा, शून्य हो जाएगा। अगर आपने गैस का आयतन कांस्टेंट कर दिया, आयतन में परिवर्तन कितना हुआ, जीरो, आयतन में परिवर्तन जीरो, तब भी कार्य क्या हो जाएगा, जीरो। ये चीज़ें आपको जो है अब समझ में आ चुकी होगी। अब W बराबर क्या है, P dot delta V. इसका मतलब हुआ कि आपके पास अगर कोई भी पी वी ग्राफ है, क्या है? पी वी ग्राफ, ये है वी, यानी कि इधर ये रिप्रेजेंट कर रहा है आयतन को, और इधर ये है पी यानी कि दाब। तो अगर दाब और आयतन का ग्राफ बना हुआ है, मान लो इस प्रकार से एक हमने जो है, मान लो ये ऐसा एक ग्राफ बना दिया, तो जो ये एरिया होगा ना दोस्तों, ये जो क्षेत्रफल होगा, क्षेत्रफल या जो ये एरिया है, ये एरिया किसके इक्वल होगा? तो यही जो है इसका एरिया ही कार्य को रिप्रेजेंट करता है। तो आपको ये बात याद रखनी है कि किसी भी पीवी ग्राफ के अंदर जो एरिया होगा वो उसका क्या कहलाता है? अरे उसका क्या कहलाता है? कार्य कहलाता है। ठीक है, इस ग्राफ से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब मैं आपको ये तो अपने मैंने केवल इतना बताया कि ये कार्य को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन इसमें भी एंटी क्लॉकवाइज है तब क्या लोगे, क्लॉकवाइज है तब क्या लोगे, ये चीज़ समझना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही काम की चीज़ है। तो हमें ये देखना होगा कि दोस्तों आपके पास अगर जो है इस ग्राफ को मिटाया जाए यहाँ से, देखिए अब ये बता दिया ना मैंने एरिया किसको रिप्रेजेंट करता है, कार्य को, बस ये बात याद रखनी है क्योंकि उसमें पूछ सकते हैं कोई ग्राफ बना करके कि बताओ इसका जो एरिया होगा, या ये पूछ ले कि पीवी ग्राफ में बताइए कार्य कितना हो रहा है, तो आप उस ग्राफ का एरिया निकाल देना, आपका आंसर आ जाएगा। अब मैं यहाँ आपको एक ग्राफ के माध्यम से समझाना चाहता हूँ कि एक्सपेंशन कब होगा आपका डिप जो है, फिर आपका <clears throat> मतलब इसमें जो है संपीड़न कब होगा, प्रसार कब होगा, कंप्रेशन कब होगा, एक्सपेंशन कब होगा, वो चीज़ तो वो मैं आपको समझा देता हूँ ग्राफ के माध्यम से। आप देखेंगे ये जोड़ा, ये जोड़ा, ये हुआ ए पॉइंट मान लो, ये हुआ बी पॉइंट, और ये पॉइंट है सी, ये पॉइंट है डी। इसमें एरो देखिएगा क्रॉस में लगाएं, एक एरो बी की ओर आ रहा है, एक एरो बी से जा रहा है। ठीक है, तो ये मैंने इसलिए करा है क्योंकि दोस्तों आपका जो है ये यहाँ जो भी वॉल्यूम होगा, भाई मान लो ये वी वन है, ये क्या है वी टू है, तो आप लोग ये बात जानते हैं कि अगर नंबर सिस्टम पर हम जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं नंबर बढ़ता है, यानी यहाँ पर जो है वी वन वो छोटा है वी टू से, ये तो बात क्लियर है। तो आप ये देखेंगे कि ए सी बी पाथ जो है आपका इस ग्राफ के अंदर ए सी बी पथ जो है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वॉल्यूम का बढ़ने को यानी प्रसार को या संपीड़न को? तो बिल्कुल सीधी बात है, V1 से लेकर वॉल्यूम V2 की ओर बढ़ रहा है, यानी कि प्रसार हो रहा है। और जब भी प्रसार होगा तो आपके जो कार्य होगा दोस्तों वो होगा पॉजिटिव। ठीक है, कार्य क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। दूसरा, अगर आप पाथ ए डी बी की बात करें, यानी कि ए डी बी पथ की बात करें, तो आप देख रहे हैं कि V2 volume से V1 की ओर बढ़ रहा है, यानी ये हो रहा है संपीड़न। क्या हो रहा है? संपीड़न। अब अगर संपीड़न हो रहा है तो क्या हो जाएगा? नेगेटिव कार्य हो जाएगा, यानी कि ऋणात्मक हो जाएगा। आप क्या करेंगे? कार्य माइनस कर देंगे एरिया। समझ में आई बात? ठीक है, तो ये बात आप लोगों को याद रखनी है। ठीक है, चलिए अब कार्य जो होता है दोस्तों वो ना ही तो आपके निकाय के गुण पर डिपेंड करता है, न ही ये केवल जो है आपकी प्रारंभिक और अंतिम अवस्थाओं पर निर्भर करता है। ये पूरे के पूरे प्रोसेस पर डिपेंड करेगा कि ये कहाँ पर जा रहा है, कैसे हो रहा है। मतलब ये ऐसा नहीं है कि बस इस पॉइंट और इस पॉइंट से मतलब है, नहीं, ये अगर इस पथ पे जा रहा है तो पॉजिटिव है, इस पूरे पथ पे जा रहा है तो नेगेटिव है। मतलब आप अभी आगे पढ़ेंगे कि कुछ चीज़ें होती है वो केवल अंतिम और प्रारंभिक बिंदु पर डिपेंड करती है, बाकी से कोई मतलब नहीं होता। जैसे इंटरनल जो एनर्जी होती है यानी आंतरिक ऊर्जा जो है वो आपके प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु पर डिपेंड करेगी, बाकी चीज़ से उसको कोई मतलब नहीं है। तो ये आपका कार्य से संबंधित जो जो कॉन्सेप्ट है जहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो मैंने आपको बता दिया। आपको क्या-क्या याद रखना है एक बार कार्य के बारे में रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि अब इन्हीं से जो क्वेश्चंस है वो मैं आपको आगे करवाने वाला हूं कि कैसे पूछे जाते हैं। ठीक है, कार्य क्या है? जब भी किसी निकाय की अवस्था में परिवर्तन होता है तो निकाय की ऊर्जा में भी परिवर्तन होता है। निकाय की ऊर्जा में परिवर्तन होगा और उस ऊर्जा के परिवर्तन को ही हम कार्य कहते हैं। अब पहला ये पॉइंट कंप्लीट हुआ। दूसरा है कि अगर आप सराउंडिंग्स के ऊपर काम करते हैं यानी सराउंडिंग्स पर कार्य किया जाता है तो निकाय की आंतरिक ऊर्जा में कमी होती है और पारस्परिक यानी सराउंडिंग्स की एनर्जी में वृद्धि होती है। अगर सराउंडिंग्स के द्वारा काम किया जाता है तो फिर आपके निकाय की ऊर्जा में वृद्धि होती है और पारस्परिक की ऊर्जा में कमी होती है। सीधी सी बात है, जो काम करेगा उसकी एनर्जी कम होगी। तो देखो पारस्परिक पर काम किया जा रहा है, पारस्परिक तो नहीं कर रहा ना, तो उसकी ऊर्जा में वृद्धि होगी। पारस्परिक खुद बेचारा काम कर रहा है तो उसकी ऊर्जा में कमी होगी। ठीक है, तो अगर देखो भाई पारस्परिक पर किया जा रहा है तो ऊर्जा में वृद्धि, पारस्परिक के द्वारा किया जा रहा है तो उसकी ऊर्जा में कमी। ठीक, ये हो गए कंप्लीट। फिर मैंने आपको बताया F बराबर PA होता है, ये फॉर्मूला भी याद रखेंगे। एक फॉर्मूला ये भी याद रखेंगे कि W बराबर यानी कार्य बराबर जो है आपके दाब गुणा आयतन होता है। ठीक है, फिर ग्राफ के अंदर बता दिया कि एरिया जो होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, यहाँ वापस भी लिख सकते हैं। ये जो क्षेत्रफल होता है, ये क्षेत्रफल इसका क्या कहलाता है, कार्य कहलाता है। क्या कहलाता है, कार्य कहलाता है, ठीक है। लेकिन इसमें जब आप एसीबी पथ पर जा रहे हैं तो प्रसार हो रहा है, तो प्रसार होगा तो आप पॉजिटिव कार्य लेंगे, अगर नेगेटिव आपका संपीड़न हो रहा है तो आप नेगेटिव कार्य लेंगे। क्यों? जब आपको ऐसा एरिया होगा तो आपको एक बार एरिया सपोज करिए हम लेते हैं V one A C B V two, तो पॉजिटिव कार्य लेंगे। लेकिन जब आप V one sorry V two B D A V one लेते हैं तो फिर आपको नेगेटिव यानी माइनस करना पड़ेगा। समझ में आई बात? तो ये आपको इसलिए याद रखना जरूरी है, ठीक। ये हुआ कार्य की बातें कंप्लीट। अब हम समझेंगे आंतरिक ऊर्जा के बारे में, यानी internal energy, आंतरिक ऊर्जा, internal energy, internal energy यानी आंतरिक ऊर्जा। ये क्या होती है? आंतरिक ऊर्जा का मतलब है कि आपके पास में कोई भी एक थर्मोडायनेमिकल सिस्टम है तो उसमें अणु तो होंगे ही, सीधी सी बात। अब जो अणु है तो उन अणुओं की क्या होगी, कोई ना कोई एनर्जी भी होगी। अब वो अगर चल रहे हैं तो उनके पास होगी गतिज ऊर्जा, क्योंकि कोई भी अणु हो चाहे कोई भी पदार्थ हो, अगर वो चल रहा है, कोई कण चल रहा है तो उसके पास चलने की वजह से गतिज ऊर्जा आती है, यानी काइनेटिक एनर्जी होती है। और अगर वो रुका हुआ है तब भी उसमें एनर्जी होती है, जिसको कहते हैं स्थितिज ऊर्जा यानी पोटेंशियल एनर्जी, ठीक, या स्टैटिक्स एनर्जी। अब अगर दोस्तों अणु जो है वो या तो खड़ा होगा या चल रहा होगा, तो या तो उसके पास स्टैटिक्स एनर्जी होगी या फिर उसके पास में क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी। तो जो काइनेटिक एनर्जी और जो आपकी स्टैटिक्स एनर्जी है, उन दोनों का योग जो होता है, उन दोनों का सम जो होता है, वो उस सिस्टम का क्या कहलाता है, internal energy कहलाती है। समझ में आ गई बात? तो किसी भी सिस्टम के पास अणु उपस्थित है तो उन अणुओं की गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग ही क्या कहलाता है, आंतरिक ऊर्जा कहलाती है। इसकी इकाई जूल होगी, क्योंकि किसी भी ऊर्जा की इकाई जूल होती है और इसको रिप्रेजेंट यू से किया जाता है। तो आप लिख लीजिए, किसी उष्मा गतिकीय निकाय में उपस्थित, उपस्थित, अच्छा ये उपस्थिति हो गया क्या, उपस्थित अणुओं की गतिज ऊर्जा, ब्रैकेट में मैं लिख रहा हूं काइनेटिक एनर्जी व स्थितिज ऊर्जा, यानी कि पोटेंशियल भी कह सकते हो और आप स्टैटिक्स एनर्जी भी कह सकते हो, के योग को निकाय की आंतरिक ऊर्जा यानी कि internal energy आईई कहते हैं। ठीक है, ये बात आपको याद रखेंगे। अब इसके बारे में कुछ चीज़ें, यह आपेक्षिक राशि है। कैसी राशि है? आपेक्षिक राशि है, यानी ये किसी के सापेक्ष नहीं है, ये खुद ही होती है अपने आप में। ठीक है, दूसरा यू से निरूपित, इसको यू से निरूपित करते हैं, तो यू से निरूपित करते हैं। नेक्स्ट, इकाई, यानी इसकी जो यूनिट है वो क्या है, तो इसकी इकाई होती है आपके जूल, जो कि कहलाता है जे। ठीक है, तो जूल, ये बात आप लोगों को याद रखनी है। साथ ही साथ एक ये जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं जो लाइन दिखा रहा हूँ ये बहुत ही ज़्यादा काम की है, इसको येलो पेन से लिख लीजिए, क्योंकि ये लाइन नीट और जेईई मेंस दोनों ही एग्जामों में कई बार पूछी गई है। और ये पूछा गया है कि किसी भी निकाय की आंतरिक ऊर्जा यानी internal energy, आंतरिक ऊर्जा निकाय के यानी सिस्टम के ताप यानी टेम्परेचर, दाब यानी प्रेशर व आयतन यानी वॉल्यूम पर निर्भर करती है, पर निर्भर करती है। ठीक है, किसी भी सिस्टम की internal energy जो है वो किस किस पर डिपेंड करेगी, तो टेम्परेचर, वॉल्यूम एंड प्रेशर के ऊपर ही डिपेंड करती है। ये बात आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है। अब इसमें गतिज ऊर्जा कहाँ से आएगी? तो भाई अगर जो आपका सिस्टम है वो कंपन करने लग जाए, कम अगर वो घूम रहा है या आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा रहे हो तो उसके अणु भी चलेंगे, तब तो उसमें internal energy आती है। और अगर वो पड़ा ही रहा है कहीं भी, दो अणुओं के बीच में अंतराणविक बल होता ही है, इंटरेक्शन फोर्स होता ही है उन दोनों में, तो उसकी वजह से वहाँ स्थितिज ऊर्जा होती है। समझ में आ गई बात, ठीक है। अब मैं जो है आप लोगों को इससे संबंधित कुछ इसके पॉइंट लिखवा रहा हूँ, ठीक है, जो आप लोगों को लिखने हैं। तो सबसे पहले तो आप एक मिनट रुकिएगा, अच्छा पेज शायद ख़त्म हो गए, मैं पेज ऐड कर देता हूँ, एक मिनट एक मिनट, इसको ब्लैक ही करते हैं क्योंकि ब्लैक थोड़ा सा राइटिंग में ठीक रहता है, ठीक है। और ये लीजिए, एक मिनट, चौदह पंद्रह, ठीक है, हाँ, ठीक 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 ठीक, अट्ठाईस उनतीस, बस। हम्म, चलिए तो देखिए दोस्तों, अब, अब हम पढ़ लेते हैं किसके बारे में। तो इस त-, जो आंतरिक ऊर्जा के बारे में हमने पढ़ा, उससे आगे इसके जो आंतरिक ऊर्जा के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु है उनके बारे में, ठीक है। चलिए सबसे पहले तो आपको एक बात तो ये याद रखनी है, पहला पॉइंट तो आप यही मान लीजिए कि डेल्टा यू जो होता है यानी चेंज इन internal energy जो होता है वो नेगेटिव होता है कार्य का। जितना कार्य होगा उसका नेगेटिव जो अगर साइन लगा दें तो internal energy निकल जाती है, ठीक है। ये नेगेटिव क्यों है? ये नेगेटिव होता है निकाय के ऊपर यानी सिस्टम के ऊपर कार्य किया जाता है इस वजह से। अब इसके बारे में आप क्या-क्या पॉइंट याद रखेंगे और, तो एक है internal energy यानी आंतरिक ऊर्जा ताप पर निर्भर करती है। तो ये मैं आपको बता ही चुका हूँ कि internal energy जो है वो टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करती है। नेक्स्ट है आंतरिक ऊर्जा जो होगी वो केवल और केवल आपके प्रारंभिक और अंतिम यानी इनिशियल और फाइनल जो पोजीशन होती है उस पर डिपेंड करती है। इसका पाथ क्या है यानी ये कौन से रास्ते से होकर के आप पहुंचे उससे कोई मतलब नहीं होता, जबकि आपका कार्य जो है वो पथ के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो इसी वजह से जो आपका पथ है, जो कार्य होता है ना, ये आपका उष्मागतिक फलन नहीं होता है, लेकिन आंतरिक ऊर्जा उष्मागतिक फलन होती है। तो ये पूरा का पूरा पॉइंट आप लिखेंगे, आंतरिक ऊर्जा प्रारंभिक आंतरिक ऊर्जा, मैं अभी क्या इंग्लिश में लिखने वाला था इनिशियल, इसलिए वापस मिटा दिया। प्रारंभिक आंतरिक ऊर्जा प्रारंभिक व अंतिम अवस्थाओं अंतिम अवस्थाओं पर निर्भर करती है, ठीक है, पथ पर नहीं। यानी जो वो किस रास्ते से कण जा रहा है उससे कोई मतलब नहीं है, उस कण की प्रारंभिक और अंतिम स्थिति क्या है उसी से उसकी आंतरिक ऊर्जा डिपेंड करेगी, तो पथ पर नहीं। अतः आंतरिक ऊर्जा उष्मागतिक उष्मागतिक अवस्था फलन है, यानी थर्मोडायनेमिकल स्टेट फंक्शन है, ठीक है, फलन है, ये बात आपको याद रखनी है। नेक्स्ट चौथा पॉइंट, चौथा पॉइंट कहता है कि आंतरिक ऊर्जा का मान पदार्थ की जो मात्रा यानी जो आपके पास में मैटर है ना उसकी क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड करेगा, उसके पास में क्या क्वालिटी है उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक। तो आप लिख लीजिए, अब ये आई आंतरिक पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, मैं आई ई लिख रहा हूँ बस, ठीक है। तो internal energy का मान पदार्थ की मात्रा पर निर्भर करता है, ठीक है। अतः जो हमारा आंतरिक ऊर्जा यानी internal energy है वो एक क्वांटिटेटिव प्रॉपर्टी है, यानी मात्रात्मक, क्वालिटी के ऊपर नहीं क्वांटिटी के ऊपर मात्रात्मक गुण है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट है इसके बारे में कि डेल्टा यू जो है वो नेगेटिव भी हो सकता है, यानी आपके internal energy का जो चेंज है इसका मान नेगेटिव या फिर पॉजिटिव हो सकता है, ठीक है। भाई ज़रूरी थोड़ी है हमेशा पॉजिटिव हो, नेगेटिव भी हो सकता है, और हमेशा नेगेटिव हो ये भी ज़रूरी नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर ये पॉजिटिव है तो इसका क्या मतलब, और अगर ये नेगेटिव है तो इसका क्या मतलब। अगर ये पॉजिटिव है तो इसने क्या करा, अवशोषण करा है, ठीक है, क्या करा है, ऊर्जा का अवशोषण हुआ है। और अगर ये ऋणात्मक है तो उत्सर्जन हुआ है। अब अवशोषण यानी एब्जॉर्प्शन यानी इसने एनर्जी ली है, और उत्सर्जन यानी एक्सर्शन यानी इसने एनर्जी को बाहर निकाला, एग्जिस्ट करा, एग्जिस्ट करा यानी एग्जिट करना यानी बाहर निकलना। तो उत्सर्जन करा यानी कि एग्जॉर्शन करा यानी एनर्जी को बाहर निकाला, और एब्जॉर्प्शन यानी कि एनर्जी को ग्रहण करा, अवशोषण किया है। समझ में आ गई बात? ठीक है। अब अगर देखो मैंने आपको ये बताया कि आंतरिक ऊर्जा जो है वो प्रारंभिक और अंतिम अवस्था पर डिपेंड करती है। अब अगर ऐसा हो जाए कि प्रारंभिक अवस्था, ये एक तरह से क्या है कि डिस्प्लेसमेंट है, आपने विस्थापन पढ़ा है ना, तो आंतरिक ऊर्जा और विस्थापन एक जैसे ही है। आंतरिक ऊर्जा भी क्या कहती है कि आपकी प्रारंभिक और अंतिम स्थिति क्या है उस पर डिपेंड करेंगे हम। तो अगर आपने प्रारंभिक स्थिति मान लो वन कॉमा टू से स्टार्ट की और वापस वन कॉमा टू पे आ गए तो आपकी internal energy जीरो हो गई। क्यों? जहाँ थे वहीं हो। ऐसे विस्थापन भी होता है ना, जहाँ थे वहीं आ जाते हैं तो जीरो हो जाता है, लेकिन उसमें कितने पथ आप घूम के कहीं भी होकर आए हो कोई मतलब नहीं होता है। तो वैसे ही आंतरिक ऊर्जा भी जो है उसके पाथ पर डिपेंड नहीं करती है, उसकी प्रारंभिक और अंतिम अवस्था क्या है उस पर डिपेंड करेगी। और अगर प्रारंभिक अवस्था से वापस प्रारंभिक अवस्था पर आ जाए तो उसके चेंज जो होता है वो जीरो हो जाता है। समझ में आ गई बात? तो ये दो टर्मिनोलॉजी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। ये दो टर्मिनोलॉजी इसलिए इंपॉर्टेंट थी क्योंकि जो अब हम पढ़ने वाले हैं thermodynamics का फर्स्ट लॉ, उष्मागतिकी का प्रथम नियम, वो कहता ही ये है कि उष्मा बराबर होती है आंतरिक ऊर्जा और किए गए कार्य के। तो भाई कार्य क्या है, आंतरिक ऊर्जा क्या है, यही नहीं पता था, तो हम कैसे समझते कि प्रथम नियम क्या कह रहा है। तो अब हम प्रथम नियम को अच्छे से समझेंगे और प्रथम नियम के साथ ही स्पेसिफिक हीट ऑफ गैस क्या होती है वो समझेंगे। उसके बाद में विभिन्न ऊष्मीय प्रक्रम यानी कि जो हमारे थर्म आइसोथर्मल है, आइसोकोरिक है, आइसोबारिक है, एडियाबैटिक है, साइक्लिक है, ये सब चीज़ें हम समझने वाले हैं। फिर हमारा बॉइलिंग प्रोसेस क्या है, फिर इरिवर्सिबल रिवर्सिबल क्या है, कार्नोट इंजन क्या है, और इस सब को समझते हुए जो है हम इस टॉपिक का फिर उष्मागतिकी का सेकंड नियम पढ़ेंगे जिसमें क्लॉसियस और केल्विन और ये सब आएंगे, और फिर हम करेंगे क्वेश्चन, और उसके बाद में हमारा ये टॉपिक होगा कंप्लीट। जिस प्रकार से मैंने रोटेशनल टॉपिक को बढ़िया 10 वीडियो में पीवाईक्यू समेत कंप्लीट करा, वैसे ही आपको thermodynamics यानी उष्मागतिकी भी 7 से 8 वीडियो के अंदर आराम से पढ़ा पढ़ा कर पूरी थ्योरी, पूरे कॉन्सेप्ट, पूरे क्वेश्चन करवा करके करवाया जाएगा। आपको एक ही काम करना है, जो नोट्स लिखवाए जा रहे हैं उनको एज it is लिखिए और इन पॉइंट्स को याद करिए और क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, जिसके लिए मैं बता चुका हूं आपको। अगर क्वेश्चंस नहीं मिल रहे हैं तो हम आपके लिए जो मॉडल पेपर लाएंगे उनका वेट करो थोड़े से दिन, या फिर आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करो तो मुझे ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा, तो मैं जल्दी से जल्दी लाऊंगा। और अगर आपको मॉडल पेपर रियल चाहिए हो तो मुझे ज़रूर मैसेज या फिर कमेंट करिएगा। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। आपको इस बार बनाकर रहेंगे हम प्रयोगशाला सहायक। चलिए धन्यवाद।